हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बालों की प्रॉब्लम्स के बारे में। चाहे वो बाल झड़ना हो, चाहे बाल सफ़ेद हो रहे हो समय से पहले, या फिर बालों की ग्रोथ उतनी ना हो रही हो जितना आप चाहते हैं, और चाहे आपके बालों में डैंड्रफ हो, सभी प्रॉब्लम्स के लिए मैं एक ही नुस्खा लेकर आया हूं जिसके जरिए आप अपने बालों को चार गुना तेजी से लंबा कर सकते हैं, बालों का झड़ना रोक सकते हैं और सफ़ेद होते बालों को फिर से काला कर सकते हैं, चाहे आपकी उम्र कितनी भी हो। तो दोस्तों इस video में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि ये बहुत ही आसान, बहुत ही बेहतरीन और कारगर नुस्खा है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस नुस्खे को। तो दोस्तों सबसे पहले इस नुस्खे में आपको वो यूज करना है जो तेल आप रेगुलरली अपने बालों में यूज करते हैं। तो दोस्तों मैं इसके अंदर लूंगा बादाम का तेल, क्योंकि मैं अपने बालों में बादाम का तेल यूज करता हूं, लेकिन आपको वो ऑयल अपने बालों में लेना है जो इस नुस्खे में लेना है जो आप रेगुलरली अपने बालों में लगाते हैं। चाहे आप नारियल का तेल लगाते हो, चाहे आंवला का, चाहे कोई भी तेल जो आप लगाते हैं रेगुलरली अपने बालों में, वो तेल आपको लेना है। तो दोस्तों शुरुआत करेंगे उस तेल से जो आप तेल यूज करते हैं। तो इसके अंदर मैं लूंगा दोस्तों एक चम्मच बादाम का तेल, और आप जो भी तेल यूज करते हैं वो आपको एक चम्मच ले लेना है। उसके बाद जो दूसरी चीज हम इस नुस्खे में यूज करेंगे वो है दोस्तों कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल। दोस्तों आपको पता नहीं होगा कि अरंडी का तेल कितना ज्यादा फायदेमंद होता है आपके बालों के लिए। दोस्तों जो लोग अपने बालों में अरंडी का तेल यूज करते हैं वो लोग जानते हैं कि अरंडी का तेल बालों के लिए कितना ज्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों ये तेल आपको 30 से 40 रुपए में आसानी से किसी भी जनरल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा और आप इसे मेडिकल स्टोर से भी खरीद सकते हैं। तो इसके अंदर मैं लूंगा फिलहाल एक चम्मच अरंडी का तेल। ये बहुत ज्यादा गाढ़ा होता है, ये देखिए कितना गाढ़ा ये तेल है, ये बहुत ज्यादा गाढ़ा और थिक होता है। तो इसके अंदर मैं दोस्तों तीसरी चीज और आखिरी चीज मैं लूंगा वो है दोस्तों इसके अंदर दही। ये देखिए दोस्तों इसके अंदर मैं दही का इस्तेमाल करूंगा, यानी कि योगर्ट। दोस्तों योगर्ट आपके बालों को लंबा करके बालों को चार गुना तेजी से बढ़ाता है, सफेद बालों को काला करता है और सबसे बड़ी बात ये आपके बालों के डैंड्रफ को मिनटों में खत्म कर देता है। तो इसके अंदर हम लेंगे दोस्तों दो चम्मच दही का इस तरीके से, और लड़कियां तीन चम्मच भी ले सकती हैं अगर उनके बाल ज्यादा बड़े हैं तो, नहीं तो लड़के दो चम्मच लेंगे और लड़कियां तीन चम्मच लेंगी। तो दोस्तों अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के दौरान मैं आपको बताऊंगा ये आपको कब कब और कैसे कैसे अपने बालों में जो है इस्तेमाल करना है, जिससे कि आप अपने बालों को चार गुना तेजी से लंबा कर सकें, सफेद होते बालों को काला कर सकें और झड़ते बालों को रोक सकें। साथ ही साथ डैंड्रफ की प्रॉब्लम तो दही खत्म ही कर देगा। ये देखिए दोस्तों मिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी ऐसा देखने में नहीं लगेगा कि इसके अंदर कोई तेल मिला हुआ है। ये इस तरीके से मिक्स हो जाता है। ये देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब मैं आपको बताता हूँ लगाने का तरीका कैसे आपको अपने इसे अपने बालों में अप्लाई करना है। दोस्तों आपको क्या करना है, ये आपको नहाने से एक घंटा पहले इस्तेमाल करना है। आपको करना क्या होगा, इसे अपने बालों की जड़ों में लगाना है सबसे पहले, और बालों की जड़ों में लगाते हुए बालों के सिरे तक लगा लेना है, यानी कि सारे बालों में लगा लेना है। और उसके बाद में आपको अपने बालों की पांच से सात मिनट मसाज करनी है। सबसे पहले आपको जड़ों में इस तरीके से मसाज करनी है उंगलियों के हेल्प से, ताकि आपके बालों की जड़ों में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाए और ये आपके बालों की जड़ों के अंदर समाने लगे, जिससे कि आपके बालों की जड़ों में ये पहुंचकर आपके बालों की जड़ों को मजबूत कर दे और इतना पोषण दे कि जो भी आपके बालों की प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व होने लगे। साथ ही साथ ये दही आपके बालों को silky और स्मूथ भी बनाएगा, आपके घुंघराले बालों को भी सीधा करेगा और ड्राई बालों को भी silky और शाइनी बना देगा। तो ये आपको इस तरीके से अपने बालों में जड़ों में पाँच से सात मिनट मसाज करनी है और सिरे तक आपको पूरे बालों में मसाज करनी है। उसके बाद में आपको एक कपड़ा लेकर के अपने बालों को ढक लेना है। आप शावर कैप भी यूज कर सकते हैं। आपको ये लगभग 45 मिनट तक यानी कि 45 मिनट तक लगातार अपने बालों में लगे रहने देना है। दोस्तों ध्यान इस बात का रखें, आप धूप में ना बैठें और पंखे की हवा में बिल्कुल भी ना बैठें। इसको नेचुरली अपने बालों में सूखने दें। 45 मिनट्स के बाद में आपको अपने बालों को शैम्पू कर लेना है। दोस्तों ये दोस्तों ये नुस्खा आपको वीक में दो बार यूज करना है और ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स के लिए आप इसे वीक में तीन बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये नुस्खा इस तरीके से काम करेगा। लगातार दो हफ्ते के इस्तेमाल के बाद आप अपने बालों में बहुत ज़्यादा चेंज महसूस कर पाएंगे। आप देखेंगे आपके बालों की ग्रोथ में फर्क आने लगेगा, सफ़ेद होते बाल आपके जड़ों से काले होने लगेंगे और बालों का झड़ना रुक चुका होगा और बालों में जो खुजली और डैंड्रफ जैसी प्रॉब्लम होती है उससे भी आपको निजात मिल जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से नुस्खा काम करेगा। आपका नुस्खा पसंद आया तो मेरे video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा व्हाट्सएप पे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों।